गिश्च अधालत में जो है ट्राइलो और अधालत में ट्राइल के लिए अनूती दी गई है इसके लिए बड़ भू सुखनदेवाद और ये ऐसे मौके पे दिया गया है कि उससे हर किसी को ये समझे आ रहा है पहली बार मुकदमा में चार सी टब हुआ जब उन्चुनाव लगने वाले थे और अभी फिर से बिहार का एलेक्शन होने वाला है कल ही हमने पटना में शांदार रेली किये है और बिहार एक ऐसा राज्ज है जहां इंडिये की गौवर्मेंट है जहां बीजेपी है और उस सरकार ने NPR और NRC के खिलाब विजानसवा में रेजुशन पास किया है तो आसानी से इस बात को समझा जा सकता है कि शुरूस से ही इस मामले में राजितिक लाव के लिए ये पुरा का पुरा मुकदमा जो है वो रचा गया है राजितिक लाव के लिए इसमें टालमटूल किया गया है लेकिन अब जब इसमें अनुमती दी गई है हम चाहते हैं कि स्पीडी ट्राइल हो पास्ट ट्रैक कोट का गठन किया जाए ताकि देश को पता चले कि कैसे देश दरोह जैसे राज दरोह जैसे कानून का दुरुपयोग किया जाए है किस तरीके से दिल्बी में दंगा भरकाने वाले जो लोग हैं उनके उपर एफायार करने की जब अनुमती दी कहा एक जजने की आप एफायार कीजिये उनका रातो रात तवादला हो जाता है कैसे लसकरे तर्वा के आतंकियों के साथ हतियार के साथ फक्रे जाने वाले दिरंदर सिंग के उपर देश दुरुपय का मुकदमा नहीं होता है और कैसे करनाटका में स्कूल के आठ साल और दस साल के बच्चों के उपर देश दुरुपय का मुकदमा कर लिया है यह जरूरी हो गया है, कि देस के सामने, दूध का दूध रूध का पानी हो, और हम जानते हैं, देस के खिलाफ कोई नारे वाजी हमने नहीं की है, नारा हम लगाते ही देस के लुगों के हक रधिकार कित्धी अब टीबी वाले आपके अदालत की जगा जो है, संभिधान वाल आपने लिए बात कि आपने इनकार करती रही है और आप जब टाइमिंग की बात करें तो क्या ये माना जाए कि दिली सरकार भी के साथ कही न कहीं मिल रही है देखे कानून की परकिरिया यह कहती है कि किसी भी मामले में 90 दिन के भीतर 4 बात होना चाहिए आप सब जानते हैं इसमें कई महीने लगाये गए, कई महीनों के बाद जो है कई साल लगाये गए हैं परमिशन देने के लिए और टाइमिंग पे सवाल उतना सोभाविक है ये चार सीट अब फाइल हुआ जब हम लोग सवा चुनाव लगने वाले थे और अभी जब बिहार व है और हमारे जो घर के बच्चे हैं जो लड़के हैं उनको जो है दंडा पत्थर उनके आथ में ध्मा करके उनको जो रहा दंगाई बनाने की पुशिश की जानी है ये सवाल जब हम घूम घूम करके विहार के काओं में लेके गए और उस जन दबाव के चलते हैं बीजेपी को भी NPR और NRC के समर्थन में पड़कोजन पास करना परा तो टाइमिंग के सवाल उठना सुखाविक है हम अन्निसेसरी जो है इप और बट नहीं करना चाहते हैं हम चाहते हैं कि अब जब हैसला आया है वेते हैं देर आये दुरूस्त आये वाली बात हो और फास्ट्रैक को पारित की और तेजस्वी अपना अपना रागलाप रहे हैं यह नहीं कह रहा हूं कि हमारी यात्रा के दवाव में यह कहा कि बिहार एक ऐसा राज्य है जहां पर बीजेपी की सरकार है बीजेपी भी उसमें है और NPR और NRC के खिलाफ रेजलिशन पास कि यह अपने आप में लोग और हमारे जैसे लाखों लोगों की मेहनत विपक्ष की भी उसमें भूमिका है आउंजन की भी भूमिका है जो लोग दिल रात धरने पे बेचेंगे उनकी भी भूमिका है मैं कोई अपना परसनल हिरोईजम नहीं कर रहा है लेकिन आप यह देखिए कि कितना राजनित है देशद्रों का मुकर्मा दर्ज नहीं हुआ आप देखिए कि स्कूल के आठ साल दस साल के बच्ची देश को जानना बहुत जिरूरी है कि देश के लोगों की जो देशवक्ति की भावना उसका किस तरीके से लाजनितिक लाफ उठाने की कोशिश कर रही है यह सर्कारे ज तो देश के जंदा को उनके बुनियादी सवालों को पुड़ा करने में शक्षम नहीं है अपनी वह सखलता को चुपाने के लिए एक फर्जी बहस फर्जी मुकदमा फर्जी बातावरंद यार किया जाते हैं कि फर्जीवारा खतम है इसलिए हम इस पैसले का स्वागत कर र तो महन्याए सुप्रीम कोट में रिजक्त लिया है कि नहीं इस मामले में गोई इस नितर्वी नहीं कर सकते हैं तो कम से कम ये तो होगा ना कि वहां सबूत रखे जाएंगे बहस होगी और सबूत पर बात होगी कोई भी मूँ उठा करके किसी को भी देटरोई नहीं बोल द आपका काहा हूए बिटा नहीं मानता है मेरे कहा है जो इस चलेगा लेकीन जाए अबी तक कुण निदाश्त लोह है हर मामले में यह निदं कर दो कहां से ही निदा लगार में यह लोग इनकी नद्रों में जो है देश्द्रोई नहीं है और जो लोग रोटी अपड़ा मुरकान सिक्षा स्वास्त की बात कर रहा है वो इनकी नद्रों में देश्द्रोई है सच लोगों के सामने आये और एक बात और है कि यह जो है ना उकत्मा और कोट और जेल इन चीजों से खबरा करके अब हग की लड़ाई नहीं छोड़े है अब हग की लड़ाई जारी करके